वाईगुर्जीक का खलसा वाईगुर्जीक की फते गुर्मत एलिमेंटरी कोर्स पुस्तक दूसरी फिलोसफी साथ संगत सिख तरम विच साथ संगत नू सिखी आचरण दा थाम करके मन्या गया है बगैर साथ संगत दे सिखी जीवन दी उसारी हो ही नी सकती हर सिख नेमनाल अरदास विच एह मंग करदा है सैई गुर्मत प्यारे मेल जिना मिल्या तेरा नाम चित आवै गुर्मत प्यारें दे एक अठदा नाम ही साथ संगत है जिथे मिल के प्रबुदे नाम दी अरादना किती जा सकती है संगत की है दावर्नन कर दे होए गुरनानेक साइप फरमान देहन सद संगत कैसी जानी है जित्थे एको नाम वखानी है एको नाम हुकम है नानक सत गुर्दिया वुजाये जियो पना नंमबर 72 सद संगत ओ है जथे केवल प्रबुदे नाम दी विचार होए नाम की है प्रबुदा हुकम इस हुकम दी समझ कित्थो पैंदी है साथगुर तो साथगुर कोण है उत्तर है बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अम्रत सारे गुर्बाणी कहे सेवक जन माने पर तक गुरु निस्तारे पना नंबर 982 सपष्ट है कि गुर्बाणी ते संगत दे मेल नाली साथ संग बन दी है गुरु रामधास जी फुर्मान दे हन के साथ संगत गुरु दी पाडशाला है जित्ते साथ संगी पुरक पुवित्तर गुर्ण सिख दे हन जिस नाल मलोक दा जीवन सोना अते सच्यार बन दा है साथ संगत साथ गुर्द चट साल है जित हर गुर्ण सिखा पना नंबर 1316 पाव साथ संगर साथकुर्दी पाठशाला है जित्थे पर मात्मा दे गुण आते चंगी जीवन जाज सिख्खी जा सकती है मलोख दे जीवन दी उस सारी विच जिना संस्कार दा हिस्सा है ओतें तरावन देहन नमबर एक माता पिता तो मलोख दे मुडलिव सारी विच माता पिता दा विशेश योगदान है जो उस दी स्रीरक बंतर तो लेके पालन पोश्चन तक कई पक्खांते असर करता है नमबर दूसरा संगत तो मनुख क्योंकि समाजिक जीवन रखता है इसले एक दूसरे दी संगत ते उस दे विचारां दा असर बहुत जल्दी कबूलता है नमबर तिन निजी अनबव या तजर्बे राही रोजाना जिन्दगी विच मनुख नीजी अनबव ते तजर्बे राही वी काफी कुछ प्रापत करता है जो उसी शक्षियत दे विकास विच सहाई हुंदा है इना तिन्ना विच्चों संगत ता असर बदेरे हुंदा है क्योंकि मनुखे जीवन दी नी विचारां उत्ते निर्बर है ते विचार संगत विचों जनम लेंदे हन इस करके असल अर्थां वेज मनुख दी जीवन उसारी विच संगत दा विशेश अस्थान है संगत विच राल के जदो मनुख दूजया नल मिलके काम करदा है ता उस दी काम करण दी शक्ति बाद जान दी है जिवे स्माजक जीवन विच आम इकट मनुख नो जीवन दे खोर पहलुआ विच उन्नत करदे हन इससे परकार आत्मिक उन्ती लई साथ संगत ही एक सादन है सेक तरम विच साथ संगत दा जो ख्याल दिता गया है ए नवा अते वक्रा है हिंदोस्तान दे पुराणे मत्ता मिच व्यक्तिकत आच्रन दी उसहारी ते बहुत जोर दिता गया सी रिशिया ने जंगला विच जाके तप करना बोधिया ने मठा विच मन नोई कागर करना ते जोगी इकांत वास करके स्वादी लाके अनहद शबद सुन दे सन हिंदोस्तान दे मंदरा दी बंतर नो वेख्या जावे ता मालूम हुंदा है के मंदर विच सिरफ ठाकुर या पुजारी ले ही था हुं दिसी तेर्था उत्ते कुम अते मेले लग दे सन पर कदी कदाई इना विच सारे लोग नहीं जा सक दे सन जिस तरह सरमायदारी नजाम विच कुछ आदमी बहुत तनाड बन जान्दे हन अते स्तारन लोग की बहुत कंगाल हो जान्दे हन एह इहालत पुरातन व्यक्तिगत तर्म दी सी सेख तरम ने रोजाना साथ संगत करंदा ख्याल दे के जमाती आच्रण दी उसारी कीती है इसायत अते इसलाम समाजिक तरम हन इना विच मिल जुल के निमाज पढ़नी ते होली कम्यूनिन यानिकी तार्मी काठ दरिवाज है पर इना विच खुदा या पेगंबर दी आत्म कम कर दी नहीं मननी सेख संगत विच निरा एक ख्याल कम नहीं कर दा के तार्मे कसूला दे अधार दे संगत कठी होई है बलके ए पावना भी कम कर दी है के संगत विच वाईगरू अते गुरू निवास कर दे हैं ए पावना किसे होर मजब विच नहीं मिल दी साथ संगत निवास संगत विछ है, ए सिदांत केवल सिक्खी ने पेश कीता है, मिल सत संगत, खोज दसाई, विच संगत हर प्रवशे जीयो, पाई मनी सिंग जी पगत रतनावली विच लिखते हन, महाराज दे मिलण दे चार द्वारे हन, प्रिथम साथसंगत है, बोडो सत है, तीसरा संतोख है, और चोथा समदम, बाब के मननु काबू करना है सिक तरम विच मनुखनु करम योगी बनाया है इकांत वासकरन नल मन कोई वदेरे काबू नी आउंदा साथगुरा ने इकांत दी था, साथसंगत अते सन्यास दी था, ग्रेस्थ मारक दस्या है साथसंगत रही मनुख दी आपड़ी आत्मक उन्ती हुंदी है, अते नाली समाज्दा पला हुंदा है गुर्वाक है, खोजत खोजत सुनी एह सोय, साथ संगत बिन तरेओ न कोई पन्ना नंबर 373, साथ संगत शुब गुण पैदा कर दी है, अउगणा नुदूर कर दी है नीवे पतित ते आच्रन हीन, पुर्शानु पवित्तर आत्मा ते महापुरक बना दिन्दी है गुर्देव फुर्मान दे हन, संगत संग लग उचे, जो पीप पलास खाए लीजे पन्ना नंबर 1325, पाव, जिवे पलास नू पिपल अपड़े विचलीन करके अपड़े वर गबना लंदा है इसे तरह साथ संगत विच रह के उचे जीवन वाला बन सकता है पाई गुर्दास जी, जो एक महान तरम परचारकसन लिखते हन, चंदन वास वनस्पत सब चंदन होवे अश्ट तात इक तात होए, संग पारस्ट होवे नदिया नाले वहडे मिल गंग गंग होवे पतित उधारन साध संग पापा मल तोवे पाउ चंदन दी वाश्टना नाल सब नस्पत चंदन होजांदी है पारस्टे नाल मिलके अठा ताता दी तात सोना होजांदी है नदिया नाले गंगा नाल मिलके गंगा होजांदे हन साध संगत नाल मिलके पापा दी मैल तोटी जांदी है मनुखी मन शक्ती दा कर है, जे वाइग्रु दी बक्षिश होवे, ता मनुकी मन दी ऐशक्ती सिद्धे पासे लगके, मनुखी आच्रण दी उस़ारी कर दी है, पर जे को संगत वीच पैया जावे, ता पैड़े कमा वीच लगके मनुखी जीवन नुग नास कर सक्दी है, मनुख दा मन पंची दितरा है, जेस रखत्ते बैठेगा ओहो जे फल खाएगा मनुखी मन शीशे दितरा है, इस वीच जेहा अक्ष पवेगा ओहो जे दिसेगा मनुखी मन पाणी दितरा है, इस वीच कोई रांग कोल दियो उसे दा रूप ही हो जावेगा चंगी संगत अ ते चंगे विचारा नल सांज पाई जावे ता चंगे बाण जाईदा है जे कंगालना दे पुत्तर, तनी, अनपड़ां दे चतर, काईरां दे भीर, ते बदां दे पले हो जान दे दिस्ठाम दे हन ता ओ केवल चंगी संगत दे आस्रे करके है ते जदो इससे दे उल्ट, तनियां दे कंगाल, चात्रां दे मूरक, बीरां दे काईर, ते नेकां दे बदी हो जान, ता निश्चे ही एक को संगत दा फल समझना चाईदा है पगत कबीर साहिब दे बचना अंसार को संगत दी मार मनुखन अजैई बेंदी है, जिमें बेरी दे बूटे, पास उगे होए केले दा हाल हुन्दा है कबीर मारी मरों को संग की, केले निकट जो बेर, ओ चूले ओ चीरी है, साकत संग नहेर पन्ना नंबर 1379, पाव राबनालो टुटे बंद्यांदा साथ कदी भी ना करी जिमें केले दे नेडे बेरी उग्गी होवे, बेरी हवा नल हुलारे लेंदी है केले नुचीर दी है, तिवें पैड़ी संगत विच बैठे आ, विकार दे असर हेट, तेरी जिंदगी तबाह हो जावेगी कई वार्वे खडविच आंदा है के कई मनुक संगत विच जानदे हन, पार संगत विच असर कबूल नहीं कर दे साथ संगत विच बैठे होई वी, अशांद चित, ते सकने ही रनदे हन, इस विच साथ संगत दा दोश नहीं है दोश है ऐसे जग्यासुदा जो सत्संगत विच जान समें आपने मन नू निमरता नल परंदी थां कठोरता नल पर के ले जानदा है पगत कबीर साहिब ने इस गालदा जिकर कर दिया होया चंदन ते बांस दा परमान दिता है आप केंदेहन के जित्थे सारी बनस्पती चंदन तो खुश्बू लेंदी है उत्थे नजदीक खड़ोता होया बांस अपनी उचाईद अभिमान ते अंद्रो थोता होन करके चंदन दी संगत तो सुगंदी नहीं ले सकदा मनोख नो इस द्रिष्टान तो सबक लेना चाईदा है ते हुमें हंकार नो दूर करके साथ संगत देल लाब नो ग्रहन करना चाईदा है पगत कभीर जी फर्मान देहन कभीर बांस बढ़ाई बुड़ेया यो मत डूबो कोई चंदन कै निक्टे वसे बांस सुगंद ना होए पाव बांस वांग हंकार विच फस्या होया इंसान साथ संगत रूपी चंतन कोल रेंदे बाव्यूद चंगे गुणा दी खशबूतो वांजा ही रन्दा है एस कारण जीवन अंदर किसे वी वस्तू दा हंकार नी होना चाईदा साथ संगत किस तरा माड़े आद्मिया नू भदल देंदी है इस दिया कुछ कू उधारना इत्यास विच्चो पेश कर दे हां दखणी लेंदे पंजाब दे तुलंबे नगर वेच एक शेक सजण नामी ठग रेंदा सी ए फकीरां दे पेक बना के लोका नू लुटदा सी गुरु नानक साहिब जी सजण दा उधार कर लेई इस दे टिकाने पुझे ठग ने अपने सुभाव अंसार राद दे समे गुर्देव जी नू मारना चाया उनाने राबना जुड के एक शबद गाया जिसनू सुण के सजण गुरु जी दे पास आया महराज ने उसनू किहा कि तेरा ना सजण है पर कम सजणा वाले नहीं करदा बस इतने बचन सुण दिया ही सजण काम गया उस दा मान बदल गया आते उसने ठगी छाड़ दिती गुरु का सिख बान के लगा गुरु गुरु जपन आते आय गए साथ संगत ते अथिती दी सेवा करन लग पया ए सथ संगत दा फल है एक वार पंचम पाच्षा अमरे सर सहब विच शिशोबत सन संगत जुड़ी होई सी एक ओपरा जयाम आदमी बुकल मारी आया आते संगत विच बैठ गया कुछ चिर्प विच्छो होर आदमी आ गए जो खोजी सन साथ संगत ते कीर्टन दी समापती होई खोजिया ने उठके बेंती कीती हे सच्चे पाच्षा असी चोर नू लबदे एथि पोंची हां किर्पा करके संगत विच्छो सानु चोर फड़ा देओ गुरुजी साथी संगत विच्छ कदी वी कोई चोर नहीं आया जेकर कोई है ता तुसी लब के सानु दसो असी उसनु दंड देवांगे खोजिया ने बथेरी पाल कीती पर उन्हानो कोई चोर ना लबबा उन्हाने बेंती कीती गुर्देव असी बथेरी पाल कीती है पर कोई चोर दिजदा ही नहीं संगत विच सारे संती मलूम हुन देहन चोर दे पैरा दे निशान ता इत्थे आंदेहन पर चोर दा पता नहीं लगदा ए अश्यर्ज गल है आप जानी जान हो हजूर फिर संगत नो पुछ वेखो जी मैं इना दा चोर हां मेरा ना बिदी चंद है मैं ही इना दिया मज़ण चोरी करके लियां दिया हन एक होजी मेरे पिछे आये हन मैं मज़ण उच अपड़ विच वाड़ के आप दी संगत विच आ बैठा हां सचे पाध्षा मैं हून चोरी चड़न दा प्रण करदा हां ते आप दी शरण विच रह के नाम सिम्रन अते सत संगत करनी चांदा हां इस तरह गुरु अरजन साहिव जी दी संगत ने बिदी चंद डाकू नू पाई बिदी चंद सिखा दा सेनापती अते तरम दा परचारक बढा दिता पाई गुर्दास जी ने क्या है के पारस लोहे नू सोनना बढांदा है किसे चीज नू पारस नहीं बढा सकता पर गुरु ओ पारस है जो सिख नू पारस बढा दिन्दा है पाई साब जी लिखते हन सत्गुर देव सेव अलक अपेव गत सावदान साद संग सिम्रन मातर कै पतित पुनीत रीत पारस करे मनूर बास मैं सु बास दे कुपात्रे सुपात्र कै पतित पुनीत कर पावन पुवित्र कीने पारस मनूर बास बासे द्रम जात्र कै सरिता समुंद्र साद त्रिखा वांत जी किर्पा जल दीजे मोह कांट छेद चात्र कै कवित पाई गुर्दाशी पन्ना नंबर तर्यासी पाव साथ पुर पान रूप साथगुरु दी सेवा ते सिम्रण की तया अलग ते अध्रिष्ट वाईगुरु जी दी सोजी हो जान्दी है। साथगुरु पापियानु पुवित्तर कर देंदा है। सड़े ओए लोहे पाव खोटे पुरकनु उपदेश देके पारस कर लेंदा है। अते बास वरगी माले ते हंकारे मनुखा विच्वी नाम सिम्रंदी सुगंदी वसा की उना नुचंगे ते सोणे मनुख बढा दिन्दा है। साथगुरु जिस पापियनु पुवित्तर कर दा है ओगो दूसरयानु वी पुवित्तर कर दा है। साथगुर्दी संगत नदियां अते समुंदर वरगी है। जित्तो गुर्षिक नाम सिम्रंदा जल पी के प्यास मिटांदे हन। हे गुरु जी पर मैं अपागा जी प्यासा हां क्योंकि मैं आपड़े उगणा करके नाम सिम्रंद नहीं कार सकदा। किर्पा करके मैंनों भी नाम सिम्रंद बक्षो। इस तरह साथ संगत करके ही मनुक उत्तम अते सोने जीवन वाला बाण जानता है। अते इस ता सिक तरम बिच बहुत महानस्तान है। वाईगुर्जी का खलसा वाईगुर्जी की फते।